तो यहाँ पर सबसे पहले आपको चलना है अपने लैपटॉप और डेस्कटॉप के my computer पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में, और प्रॉपर्टीज़ पे जाने के बाद आपको आपकी स्पेसिफिकेशन जान लेनी है कि आपका जो कंप्यूटर या लैपटॉप है या डेस्कटॉप है उसकी क्या कॉन्फ़िगरेशन है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास है इंटेल का i3 second generation वाला प्रोसेसर एंड 4 GB की रैम है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपने सिस्टम के अंदर my computer right click करके प्रॉपर्टीज़ पर जाएंगे तो इस तरह की कॉन्फ़िगरेशन आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे पास है i3 second generation. Second generation किस तरह से 2120 की सीरीज़ है, it means ये सेकंड जनरेशन वाला प्रोसेसर है। इफ़ आपको कोई भी कंफ्यूजन रहती है इस बारे में तो यहाँ पर 2 डिजिट या 4 डिजिट के जो भी नंबर है वो आप अपने इंटरनेट गूगल ब्राउज़र पर जाके गूगल पर सर्च आउट कर सकते हो और उसके बाद आप फाइंड आउट कर सकते हो कि आपका जो है प्रोसेसर वो कौन से जनरेशन का है, ठीक है। एनीवे, उसके बाद यहाँ पर 4 GB की रैम इंस्टॉल की गई है और 64 बिट वाला मेरे पास ऑपरेटिंग सिस्टम भी यहाँ पर इंस्टॉल्ड है। तो रिसेंटली मैंने Windows 11 को अपने इस डेस्कटॉप में इंस्टॉल किया था। तो आप देख सकते हो यहाँ पर Windows 11 Pro already install है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ इसी वीडियो में, इफ़ आपके पास लो कॉन्फ़िगरेशन का डेस्कटॉप या लैपटॉप है तो आप किस तरह से अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर Windows 11 को इंस्टॉल कर सकते हो। तो रिसेंटली यहाँ पर आपको कुछ स्पेसिफिक कॉन्फ़िगरेशन के लिए ही यहाँ पर Windows 11 मिल रहा है। बाकी जो ओल्ड हमारे प्रोसेसर है जैसे 7 जनरेशन 6 जनरेशन वाले, उन लोगों को अभी Windows 11 का अपग्रेड या update या फिर installation करने के लिए ऑप्शन कोई भी नहीं दिया गया है। सो अगर आप उसके बावजूद चाहते हो अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर Windows 11 को यूज़ करना और एक्सपीरियंस करना कि किस तरह से Windows 11 हमें मिलने वाला है, तो आप ये वीडियो को फॉलो कीजिए। मैं आपको हर एक स्टेप यहाँ पर काफ़ी इजीली समझाने वाला हूँ, ठीक है। सो इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ और चलते हैं सबसे पहले ब्राउज़र के अंदर। ब्राउज़र में जाने के बाद यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ Windows 11 डाउनलोड, ठीक है। तो माइक्रोसॉफ्ट की यहाँ पर वेबसाइट आएगी। जैसे ही आप गूगल पे टाइप करते हो Windows 11 डाउनलोड, तो यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट की जो भी वेबसाइट होगी उसको आपको ओपन कर लेना है यहाँ से कुछ इस तरह से। यहाँ पर ओपन करने के बाद एग्जैक्टली ये साइट if open होती है तो आपको यहाँ पर 3 ऑप्शन मिल जाएंगे, download now, download now, download now. But आपको क्या डाउनलोड करना है वो आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपको अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप की जो स्पेसिफिकेशन है वो जान लेना है। उसके बाद जान लेना है हमें कि हमारा जो लैपटॉप और डेस्कटॉप है वो Windows 11 की जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी करता है या नहीं। तो सबसे पहले आपको डाउनलोड कर लेना है यहाँ से इस टूल को, Windows 11 installation assistant tool, ठीक है। डाउनलोड now पे क्लिक करते ही ये डाउनलोड हो जाएगा। ओके, Start download. तो यहाँ पर ऑलमोस्ट हमारा जो है वो डाउनलोड हो चुका है। मैं इसको ओपन कर लेता हूँ एक बार एंड यस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ओपन होते ही क्लोज हो जा रहा है क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी यहाँ पर इंस्टॉल है Windows 11, that's why. ठीक है, अगर आपके पीसी में इंस्टॉल नहीं है तो उस चीज़ को डाउनलोड करके ओपन करना है और चेक कर लेना है कि आपका जो लैपटॉप या डेस्कटॉप है वो Windows 11 के लिए एलिजिबल है या नहीं। If eligible नहीं होता है तो आपको क्या करना है वो बता देता हूँ मैं आपको। If eligible नहीं है तो यहाँ पर आपको इस सेकेंड ऑप्शन को स्किप करना है एंड आना है सीधा थर्ड ऑप्शन पे। इफ़ अगर आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप एलिजिबल है तो ही आपको इस टूल को यूज़ करना है। ठीक है, इफ़ अगर आपका जो लैपटॉप और डेस्कटॉप है वो यहाँ पर एलिजिबल होता है तो आपको डाउनलोड करना है दूसरे ऑप्शन को। तो हम कर लेते हैं यहाँ पर फिर से एक बार डाउनलोड दूसरे ऑप्शन पे स्टार्ट डाउनलोड कर लेता हूँ और उसके बाद यहाँ पर ओपन भी कर लेते हैं उसको कुछ इस तरह से। ओपन करते ही आपको कुछ इस तरह की विंडो आएगी, getting a few things ready. उसके बाद यहाँ पर एग्रीमेंट है, लाइसेंस है, तो उसको एक्सेप्ट कर लेना है एंड then next. उसके बाद यहाँ पर आपको दिखा रहा है कि कौन सी विंडोज़ हमारी जो है वो डाउनलोड होने वाली है। ठीक है, सिलेक्ट लैंग्वेज एंड एडिशन, तो यहाँ पर यूज़ रिकमेंडेड पे क्लिक हटा देंगे, वैसे ही हमें यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा सिलेक्ट करने के लिए। ठीक है, तो वो आप अपने हिसाब से कर सकते हो। उसके बाद करना है हमें नेक्स्ट, और उसके बाद देख लेना है हमारे पास कि हमें क्या डाउनलोड करना है। USB flash drive and ISO file है। तो अगर आप चाहते हो कि अपने पेन ड्राइव के अंदर उस चीज़ को लेना तो USB flash drive कर सकते हो, और अगर नहीं चाहते हैं तो ISO file पर क्लिक करके हमें नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट करते ही आपको बताएंगे कि आपको इस फाइल को कहाँ सेव करना है। तो हम यहाँ पर डेस्कटॉप पर कर लेते हैं फिलहाल, डेस्कटॉप एंड सेव। तो आप यहाँ पर देख सकते हो Windows 11 जो है वो डाउनलोडिंग स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, डाउनलोड हो जाने के बाद आपको क्या करना है, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया है इस फाइल को, तो यहाँ से मैं क्लोज कर देता हूँ इसको फिलहाल, यस। तो ये क्लोज हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर इस फाइल को डाउनलोड कर लिया है, ISO file को। आप देख सकते हो यहाँ पर Windows 11 लिखा हुआ है। ठीक है, तो इसको हमें क्या करना है, सिंपली ओपन कर लेना है, डबल क्लिक करके। ओपन करते ही यहाँ पर आपको कुछ इस तरह से मिलेगा, सेटअप रन करना है। आप इस फाइल को एक्सट्रैक्ट करके भी ओपन कर सकते हो, ठीक है, आपकी मर्जी है।
तो यहाँ पर आपको रन करवाना है इन शॉर्ट Windows 11 के सेटअप को। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ परमिशन देना होगी, यस, इसको हम मिनिमाइज़ कर लेते हैं फिलहाल। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो Windows 11 का जो सेटअप है वो प्रिपेयरिंग स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जैसे ही आप Windows 11 का जो सेटअप स्टार्ट करते हो उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से आपको ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पर आप Right Now पे क्लिक कीजिए एंड then यहाँ पर I want to help make the installation better, उस पर से क्लिक निकाल दीजिए। उसके बाद कीजिए नेक्स्ट। तो यहाँ पर आपकी जो पीसी की रिक्वायरमेंट है वो चेक करेगा कि आपका जो पीसी है, जो आपका जो लैपटॉप या डेस्कटॉप है वो एलिजिबल है या नहीं। तो ये चीज़ हमने ऑलरेडी परफॉर्म कर चुके हैं हमारे पहले स्टेप्स के अंदर। Windows 11 installation असिस्टेंट है वो ये चीज़ आपको ऑलरेडी बता देगा इफ़ आपका पीसी एलिजिबल नहीं होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो simply this PC does not currently meet Windows 11 system requirements. तो यहाँ पर हमारी जो सिस्टम है वो रिक्वायरमेंट को पूरी नहीं करती है जो Windows 11 के लिए हमें होनी चाहिए। This processor is not supported for this version of Windows. And दूसरा ऑप्शन है यहाँ पर the PC must support TPM 2.0। तो ये दोनों चीज़ की रिक्वायरमेंट है और यहाँ पर हमारे पास हमारे सिस्टम के अंदर ये दोनों चीज़ अवेलेबल नहीं है। तो ये एक हार्डवेयर लेवल चीज़ है, तो ये दोनों चीज़ को हमको अपडेट करना होगा, उसके बाद ही हम Windows 11 को इंस्टॉल कर सकते हैं हमारे सिस्टम के अंदर। इफ़ इस चीज़ को बाईपास करना हो आपको तो आपको क्या करना चाहिए, तो ये ऑप्शन आपको कब करना है मैं आपको पहले बता देता हूँ फिर से एक बार। सबसे पहले आपको ये फर्स्ट ऑप्शन डाउनलोड करना है, उसके बाद आप उसको रन करोगे तो इस तरह की आपको एरर दिखेगी इफ़ आपकी सिस्टम एलिजिबल ना हुई तो। और अगर एलिजिबल होती है तो यहाँ से नेक्स्ट नेक्स्ट करने का ऑप्शन आएगा और आपको सिंपली Windows 11 installation finish करना है। कुछ ज़्यादा स्टेप नहीं है, वो आपको क्या क्या स्टेप्स आने वाले हैं वो आप हम इसी वीडियो के अंदर आगे देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दो एरर हमें दिखा रही है। इफ़ आपका पीसी एलिजिबल होता है फर्स्ट स्टेप्स के अंदर तभी आपको ये सेकंड स्टेप्स डाउनलोड करना है, अदरवाइज़ आपको ये डाउनलोड नहीं करना है, ठीक है। आप समझ गए, आप क्लियर हो। कोई भी कंफ्यूजन हो तो एक बार कमेंट करके आप मुझे ज़रूर बताइए, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको जाना है यहाँ पर Windows 11 installation असिस्टेंट के अंदर डाउनलोड करना है, उसको ओपन करके चेक करना है आपका जो लैपटॉप या डेस्कटॉप है वो एलिजिबल है या नहीं Windows 11 के लिए। उसके बाद आपको इफ़ आपका सिस्टम एलिजिबल है Windows 11 के लिए तो ही आपको ये दूसरा ऑप्शन डाउनलोड करना है, अदरवाइज़ आपको ये चीज़ डाउनलोड नहीं करनी है। एनीवे, उसके बाद चलते हैं यहाँ पर क्लोज करके इसको।
थर्ड स्टेप्स पे। तो थर्ड स्टेप्स क्या है, यहाँ पर download Windows 11 disk image ISO, ठीक है। तो यहाँ पर आपको Windows 11 सिलेक्ट कर लेना है एंड then यहाँ से डाउनलोड करना है आपको। इफ़ आपका पीसी यहाँ पर एलिजिबल नहीं होता फर्स्ट स्टेप में तो आपको ये थर्ड स्टेप डायरेक्ट फॉलो करना है, यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करते ही आपको यहाँ पर लैंग्वेज ऑप्शंस आ जाएगा, वहाँ पर इंग्लिश सिलेक्ट करना है एंड then confirm पे क्लिक करते ही आपका जो सेटअप फाइल है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगी। कुछ इस तरह से मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो Windows 11 English 64 bit. Download पे क्लिक करते ही यहाँ पर डाउनलोड का जो ऑप्शन है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं कैंसिल कर देता हूँ फिलहाल, क्योंकि हमने ऑलरेडी इस फाइल को डाउनलोड कर लिया है हमारे सिस्टम्स के अंदर, तो उसको मैं अभी क्लोज़ कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमने क्रोम को भी क्लोज़ कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरी जो ISO file है Windows 11 की वो यहाँ पर ऑलरेडी डाउनलोडेड आपको दिखा रही है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। अब वो एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं हम यहाँ से। तो यहाँ पर हमारी जो फाइल है वो ऑलमोस्ट एक्सट्रैक्ट हो चुकी है, आप देख सकते हो Windows 11 मैं ओपन करके एक बार इसको रन करा लेता हूँ, run as administrator and yes, तो क्लोज कर देते हैं। तो इफ़ आपका डिवाइस एलिजिबल होता है तो फिर कोई इशू है ही नहीं, यहाँ से आप रन करवा के इसको इंस्टॉल कर सकते हो काफ़ी इजीली। If अगर आपका जो डिवाइस है वो एलिजिबल नहीं है तो यहाँ पर आपको एरर देखने को मिल सकती है। If error देखने को मिलती है तो उस एरर को बाईपास किस तरह से करना है वो भी हम अब देखने वाले हैं। ऑलमोस्ट हम आ चुके हैं हमारे इस एरर को बाईपास करने के स्टेप्स के ऊपर। तो this PC does not currently meet Windows 11 system requirements, ठीक है, तो क्लोज कर देते हैं इसको। एंड then आपको करना क्या है मैं आपको दिखाता हूँ सिंपली। इस Windows 11 की फाइल्स के अंदर कुछ फाइल्स को आपको एडिट करना होगा सोर्स फाइल के अंदर। तो यहाँ से मैं इस Windows 10 का जो हमारा ISO file है उसको मैंने ऑलरेडी डाउनलोड किया है। यहाँ पर Windows 10 की हमारी ISO file है उसको भी हम एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं कुछ इस तरह से। यहाँ पर एक्सट्रैक्ट डेस्कटॉप के अंदर एक न्यू फोल्डर जिसका नाम रखेंगे हम Windows 10, ठीक है, Windows 10 के ऊपर डबल क्लिक करके ओके एंड then okay. तो यहाँ पर मैंने Windows 10 के जो फाइल है मैंने उसको भी एक्सट्रैक्ट कर लिया है यहाँ पर, तो एक्सट्रैक्ट हो जाने देते, ठीक है। तो आपको ये चीज़ नहीं करना है, मैं इसकी जो मॉडिफिकेशन लिंक होगी ना, Windows 11 की जो मॉडिफिकेशन लिंक होगी उसकी लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप डायरेक्ट Windows 11 मॉडिफिकेशन वाला सेटअप डाउनलोड कर सकते हैं, जहाँ पर आपको कोई एरर नहीं देखने को मिलेंगी। डायरेक्ट आप Windows 11 को एंजॉय कर सकते हो काफ़ी इजीली और काफ़ी जूनी सिस्टम्स के अंदर भी। इफ़ आपके पास pentium dual core या pentium Celeron processor वाला डेस्कटॉप या लैपटॉप है तो भी आप इस चीज़ को अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो और Windows 11 का मज़ा उठा सकते हो। तो काफ़ी सारे फीचर्स नए हैं यहाँ पर, काफ़ी सारी ग्राफिकली चेंज किया गया है, तो काफ़ी हद तक Windows 11 काफ़ी इम्प्रूव्ड है Windows 10 से। सो मेरा सजेशन भी रहेगा कि आप Windows एक बार 11 इंस्टॉल करके एक बार यूज़ कीजिए। डेफिनेटली आप रोल बैक नहीं करने वाले हो अपने Windows 10 के अंदर, या फिर जंप बैक नहीं जाने वाले हो Windows 10 के अंदर। डेफिनेटली ये काफ़ी इम्प्रूव्ड और काफ़ी अच्छा Windows है। और इसके बाद आप इंस्टॉल कर लेने के बाद Windows 11, उसके बाद आपको upgrade भी डेफिनेटली मिलने वाले हैं। आपके अपकमिंग upgrade Windows 11 के वो आपको ऑफिशियली सिस्टम वाइज ही आपको जैसे मिलते थे Windows 10 के अंदर वैसे ही आपको इसके अंदर भी मिलने वाले हैं। तो कोई चेंजेस नहीं है ना आपको कोई चीज़ की करने की ज़रूरत है एक्स्ट्रा, सब ऑफिशियली है। सिर्फ ये आपको एक मॉडिफिकेशन करना होगा, वो मॉडिफिकेशन मैं आपको ऑलरेडी करके इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से आप जाके इस चीज़ को डाउनलोड करके आप अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो Windows 11, ठीक है। एनीवे यहाँ पर ऑलमोस्ट हमारा जो है Windows 10 का जो फोल्डर है, जो ISO file है, वो एक्सट्रैक्ट होने वाली है। इफ़ अगर आप चाहते हो कि नहीं आपको मॉडिफिकेशन खुद से करना है तो भी आप कर सकते हो, तो आपके हिसाब से। तो मैं आपको दिखा दूंगा किस तरह से करना है। Windows 10 की ISO file है वो भी एक्सट्रैक्ट हो चुकी है, आप देख सकते हो यहाँ पर Windows 10 एंड Windows 11। तो यहाँ पर मेरे पास दोनों ISO भी है और उसके दोनों एक्सट्रैक्ट किए हुए फाइल भी है। इस दोनों फाइल की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और मॉडिफिकेशन वाली फाइल जो होगी मेरे पास उसकी भी मैं लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाके डाउनलोड कर सकेंगे इस Windows 11 मॉडिफिकेशन वाले सेटअप को भी, ठीक है। तो आपको सिंपली जाना है Windows 10 के अंदर और सोर्स फाइल के अंदर जाना है। सोर्स फाइल में जाने के बाद यहाँ पर जितनी भी फाइल है वो सब फाइल को सिलेक्ट कर लेना है Ctrl A करके।
और उसके बाद उसको कंट्रोल सी से कॉपी कर लेना है, या फिर राइट क्लिक करके भी आप यहाँ से इस चीज़ को कॉपी कर सकते हो। उसके बाद क्लोज़ कर देना है विंडोज़ को और यहाँ पर आना है Windows 11 के अंदर, डबल क्लिक करके उस फोल्डर को ओपन करना है एंड then source folder होगा उसको ओपन करना है डबल क्लिक करके एंड then यहाँ पर सारी जो फाइल्स हमने कॉपी की है उस सारी फाइल्स को यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो पेस्ट करते ही यहाँ पर कुछ परमिशंस भी आपको देनी होगी रिप्लेस फाइल की, तो वो भी चीज़ आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये स्टार्ट होने देते हैं हम, तो ऑलमोस्ट यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। तो 4 GB की जो फाइल्स है हमारी जो कॉपी हो रही है हमारे विंडोज़ 10 से Windows 11 के फोल्डर के अंदर, ठीक है। आपको जस्ट इतना ही करना है, इसके अलावा आपको कोई भी मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत नहीं है, खुद से कुछ भी करने मत जाना, या कोई भी फाइल मिस हो जाती है तो आपका Windows 11 प्रॉपरली इंस्टॉल नहीं होगा, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है, ठीक है। तो आपको इसी मॉडिफिकेशन वाली फाइल ISO file की लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बेटर है कि आप यही फाइल को आप इंस्टॉल कीजिए अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप अपने सिस्टम्स के अंदर, आप खुद से कुछ ट्राई मत कीजिए, ठीक है। तो ये मेरा एक सजेशन है, इफ़ आप करना चाहते हो तो काफ़ी ईजी है, काफ़ी ईजी वे में आपको मैंने यहाँ पर समझा दिया है। इफ़ आपको समझ में आता है तो ठीक है, आप अपने हिसाब से भी ट्राई कर सकते हो। ऑलराइट, तो ये चीज़ हो गई, इसको हम कॉपी हो जाने देते हैं, let's see. तो यहाँ पर आप देख सकते हो रिप्लेस करने की एक परमिशन आई है, replace this file in the destination. तो यहाँ पर रिप्लेस करना है आपको, सिंपली ध्यान रखना है, रिप्लेस पे ही क्लिक करना है आपको। तो यहाँ पर जो है हमारी फाइल ऑलमोस्ट सारी कॉपी हो चुकी है हमारे Windows 11 के फोल्डर के अंदर, ठीक है। उसके बाद इसको क्लोज़ कर देना है। अब सिंपली हमने स्टार्ट किया था, फिर से सेटअप्स एक बार फिर से स्टार्ट करेंगे डबल क्लिक करके एंड then boom, इस बार कोई भी आपको एरर देखने को नहीं मिलेगी। हाँ, हो सकता है आपको यहाँ पर कहीं कहीं दिखाया जाए कि विंडोज़ 10 इंस्टॉल हो रहा है, बट ऐसा नहीं होगा, Windows 11 ही अपना सिस्टम के अंदर इंस्टॉल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने ओपन कर लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हो विंडोज़ 10 दिखा रहा है, बट विंडोज़ 10 नहीं, Windows 11 ही है ये, ठीक है। Right now, not right now पे क्लिक करके I want to help make the installation of Windows better, यहाँ से आपको क्लिक हटा लेना है एंड then next. अब फिर से एक बार चेकिंग your PC पे गया है एंड then इसके बाद यहाँ पर कोई एरर आपको देखने को नहीं मिल रही है। आप देख सकते हो यहाँ पर डायरेक्ट आपको मिल गया है यहाँ पर applicable notice and licence terms का। तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट लाइसेंस के ऊपर लेके गया है, एक्सेप्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है keep personal files and apps, keep personal files only and nothing, everything delete. Next, do you want to continue using this selections? Yes, ठीक है।
तो वहाँ पर दो ऑप्शन डिसेबल थे, बट यहाँ पर आपको ऐसा नहीं मिलेगा, आपको तीनों तीन ऑप्शंस मिलेंगे अवेलेबल। अगर आप चाहते हो तो अपग्रेड कर सकते हो, अगर आप चाहते हो तो नीट एंड क्लीन installation कर सकते हो, जैसा आप चाहते हो वैसा कर सकते हो। यहाँ पर मैंने ऑलरेडी Windows 11 इंस्टॉल किया है अपने सिस्टम में, अपग्रेड किया है अपने सिस्टम में, that's why यहाँ पर कीप का ऑप्शन नहीं दिखा रहा था हमें, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो तो नथिंग या कीप पर रख के आप अपना जो है Windows 11 का जो installation है वो कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो Windows 10 सेटअप दिखा रहा है, बट don't worry, मैं आपको गारंटी देता हूँ ये Windows 10 इंस्टॉल नहीं होगा, आपका Windows 11 ही इंस्टॉल होगा और प्रॉपरली इंस्टॉल होगा, ठीक है। तो let's see, तो आपको यहाँ पर इंस्टॉल now पे क्लिक करना है, रेडी टू इंस्टॉल जैसे आता है वैसे इंस्टॉल पे क्लिक करना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते ही आपका जो installation है वो स्टार्ट हो जाएगा। Windows 11 ही इंस्टॉल होगा, इसकी मैं आपको गारंटी देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से आपको अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर अगर एरर आ रही है और Windows 11 आप टेस्ट करना चाहते हो तो इस तरह से आप कर सकते हो। आपको हर फाइल की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, तो वहाँ से आप जाके डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो, ठीक है। तो मैं इंस्टॉल नहीं करूँगा क्योंकि मेरा सब डेटा जो है वो इरेज हो जाएगा, इसके फुल चांसेस है क्योंकि मैंने रिसेंटली ही इसको अपडेट किया है और इसी तरीके से किया है, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को काफ़ी ईजीली Windows 11 आप अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप में इंस्टॉल कर सकते हो। तो प्लीज़ ट्राई करके मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने जो इंस्टॉल किया है वो सक्सेसफुली हुआ या नहीं। इफ़ आपको कोई भी इशू लगता है या कहीं पे भी आप अटकते हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, मैं आपको गाइड कर दूंगा। If possible रहा तो मैं आपको वीडियो कॉल करके भी गाइड कर सकता हूँ, तो डेफिनेटली आप मेरे से हेल्प ले सकते हो। तो बस इस वीडियो में इतना ही। तो इफ़ आपका जो लैपटॉप या डेस्कटॉप हो वो Windows 11 installation करने के लिए एलिजिबल नहीं है तो इस तरीके से आप अपनी जो एरर है उसको फिक्स कर सकते हो या फिर उसको बाईपास कर सकते हो, और इसी तरीके से Windows 11 को आप इंस्टॉल भी कर सकते हो अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप के अंदर। तो बस I hope कि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हो इसी तरीके की वीडियो देखना कंटिन्यूसली तो आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो बस इस वीडियो में इतना ही, बाय बाय।